Hare Krishna. श्री क्षेत्र पुरी में विख्यात है अलरनाथ जी का मंदिर, जहां श्री कृष्ण Chaitanya Mahaprabhu भी हर साल दर्शन करने के लिए जाते थे। आज हम उसी पावन भूमि पर अवतरित होने वाले एक ऐसे भक्त के बारे में जानने जा रहे हैं जिनके बारे में स्वयं महाप्रभु ने ये कहा था कि उनके जैसा कोई वैष्णव नहीं हो सकता। हम बात कर रहे हैं Sri Ramananda Raya जी की। 500 वर्ष पहले श्री जगन्नाथपुरी धाम के ब्रह्मगिली अलरनाथ के एक पास के बेंटापुर नामक गांव में भवानंद राय नाम के एक वैष्णव रहते थे। उनके पांच पुत्र थे, जिनमें Ramananda Raya उनके सबसे पहले पुत्र थे। Sri Ramananda Raya जी पूर्व और पश्चिम गोदावरी के मंत्री थे। उनका मंत्रालय में एक बहुत ही महत्वपूर्ण पद पर नियोग हुआ था। रामानंद जी न केवल एक बहुत बड़े विद्वान के रूप में प्रतिष्ठित थे, बल्कि एक सर्वोत्तम कवि भी थे। एक बार जब श्री कृष्ण Chaitanya Mahaprabhu अलरनाथ जी के दर्शन के लिए गए थे, तब उनकी भेंट पहली बार रामानंद जी के पिता भवानंद राय से हुई थी। और तब महाप्रभु ने उन्हें बताया कि पिछले जन्म में आपका अवतार कुरुवंश के पांडु के रूप में हुआ था और आपके पांचों पुत्र पांडवों के नाम से विख्यात थे। गौर गणोद्देश दीपिका के अनुसार Sri Ramananda Raya जी कृष्ण लीला में कुंती पुत्र अर्जुन थे। चैतन्य चरितामृत अंत्य लीला में कृष्णदास कविराज गोस्वामी वर्णन करते हैं कि Ramananda Raya जी महाप्रभु को भागवतम से गोपियों का श्री कृष्ण से विरह वेदना की लीला का प्रसंग सुनाया करते थे, जिसे श्रवण करके महाप्रभु के आंखों से अश्रु की धारा निरंतर बहने लगती थी। आज Sri Ramananda Raya जी के तिरोभाव दिवस के दिन उनके दिखाए हुए मार्ग का अनुसरण करके हमें भी श्री कृष्ण की भक्ति को प्राप्त करने की चेष्टा करनी चाहिए। धन्यवाद। Hare Krishna.
ऐसे ही और भक्तिमय कार्यक्रमों के लिए देखिए Hare Krishna टेलीविजन और इसे प्राप्त करने के लिए आप अपने केबल अथवा डीटीएच ऑपरेटर से संपर्क करें तथा और अधिक जानकारी के लिए आज ही डायल करें seven triple six eight three nine eight three nine.